हेलो फ्रेंड, मैं हूं salim charaniya, electronics creation channel में आपका स्वागत है दोस्तों। आज है हमारे सामने hot and heat and hot company का induction, जो कि दोस्तों लॉन्गर कंपनी का induction जो आता है उसका सेम मॉडल है, लेकिन ये वाला जो induction है दोस्तों उसमें सारे पार्ट्स SMD लगे हुए हैं। अभी जो है दोस्तों इस induction में मुझे नया देखने को मिला है। अभी induction में दोस्तों एरर टू आ रहा है। एरर टू कब आ रहा है दोस्तों? जब इसका बर्तन हीट होता है। अभी जो है एरर टू हीटिंग का एरर नहीं होता है। एरर टू जो है वो जो कंपनी का induction हो, होता है उसमें एक पॉलिसी रहती है, सारी एरर का <clears throat> अपना एक पॉलिसी बनता है जिसमें कि एरर टू जो है वो हाई वोल्टेज का रहता है, एरर वन जो है लो वोल्टेज का रहता है। अभी जो है इसके अंदर हीटिंग बन रहा है। हीटिंग क्यों बन रहा है? इसका जो फैन है वो ख़राब है और <clears throat> शायद इसकी पीसीबी में कोई आगे प्रॉब्लम है। मैंने थोड़ा सा इसमें देखा है, अभी ज़्यादा तो मैं डीप में नहीं इसमें देख पाया हूँ, लेकिन जो है <clears throat> अभी मैं इसको रिपेयर करने वाला हूँ। तो आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों कि SMD parts में आप कैसे इसको प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करेंगे। और ये वाला induction जो है दोस्तों उसमें थोड़ी देर चलने के बाद हीटिंग का एरर टू आ रहा है। अभी जो है दोस्तों इसमें एरर टू क्यों आ रहा है और हीटिंग का एरर टू क्यों आ रहा है इसमें, तो इसके बारे में मैं आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आ, <coughs> आपको जो मेरा वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले, ताकि जो है मैं ऐसे ही वीडियो बनाता रहूँ। और मुझे कई सारी कमेंट आ रही है अभी कि आप सर ये वाला वीडियो बनाए, वो वाला वीडियो बनाए, लेकिन जो है दोस्तों अभी टाइम का बहुत ही शॉर्टेज है, अभी काम का बहुत ही ज़्यादा वर्क रहता है, लोड रहता है, तो अभी मैं वीडियो बना बना नहीं सकता हूँ। लेकिन जैसे ही मुझे टाइम मिलता है मैं कुछ ना कुछ नया आपको दिखाने वाला हूँ। और अभी जो है मैं इसकी डेटा आईसी जो रहती है दोस्तों, माइक्रो कंट्रोलर आईसी जिसे बोलते हैं, वो हम बनाने वाले हैं। अभी उसकी डेटा कलेक्शन में मैं आ, लगा हूँ। अभी काफ़ी सारे induction का डेटा मुझे मिला है, अभी जो है डेटा मिल जाएगा दोस्तों। तो ये सभी induction का जो है माइक्रो कंट्रोलर आईसी में बनाने वाला हूँ, उसकी जो है कॉपी करके सारे डेटा को मैनेज करने वाला हूँ, जो कि ये मार्केट में बहुत कम मिलती है दोस्तों। डेटा आईसी, इसकी माइक्रो कंट्रोलर आईसी अभी मार्केट में अवेलेबल नहीं रहती है। तो इसमें जो है चाइना वाला पीसीबी जो रहता है उसकी हमारे पास डेटा आ, मिल चुकी है। अभी जो है काफ़ी सारी कंपनी का induction का डेटा हमारे पास नहीं है। जैसे ही बनेगा दोस्तों उसका भी मैं आपको वीडियो दिखाने वाला हूँ कि माइक्रो कंट्रोलर आईसी में डेटा कौन सा रहता है, कैसे वर्क करता है, सभी प्रकार के जो वीडियो में है बना बनाकर आपको दिखाने वाला हूँ। लेकिन इसके लिए दोस्तों थोड़ा लेट ज़रूर रहूँगा क्योंकि मेरे पास अभी टाइम नहीं रहता है, इसलिए वीडियो में नहीं बना पा रहा हूँ। तो दोस्तों चलिए इसके अंदर हम देख लेते हैं इसका क्या प्रॉब्लम है।
तो देखिए दोस्तों, इसमें induction मैं ऑन कर रहा हूँ। देखिए आपको यहाँ पर जूम करके दिखा रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर induction हमारा बिल्कुल सही वर्क कर रहा है। देखिए यहाँ पर हमने 1300 वोल्ट में सेट किया है, अभी यहाँ पर पानी भी हॉट हो रहा है। चलिए इसको देखते हैं एरर टू कब आ रहा है। तो तब तक के लिए मैं वीडियो को पॉज कर रहा हूँ। तो इसमें एरर टू आ रहा है, अभी ये चार मिनट तक चला है induction, इसके बाद जो है दोस्तों एरर टू आ रहा है। तो चलिए इसका मैं पावर ऑफ कर लेता हूँ और इसको अंदर देख लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले दोस्तों इसका कवर मैंने ओपन कर रखा है। इसकी जो है दोस्तों पैनल हमें निकाल लेनी है। और इसका कॉइल भी हमें निकाल लेना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपको दिखा देता हूँ, ये वाली पीसीबी जो है इसमें यहाँ पर बहुत ही कम पार्ट्स है, क्योंकि जो इसका मोस्ट ऑफ जो पार्ट्स है ट्रांजिस्टर, रजिस्टर, पीएफ वगैरह सब नीचे है। ये वाला एसएमडी बोर्ड है दोस्तों। तो अभी जो है ये वाला मार्केट में एसएमडी induction बहुत मिल रहा है, लेकिन ये जो है सक्सेस इतना नहीं है। तो आप भी कभी SMD parts वाला induction ना खरीदे, क्योंकि ये ज़्यादा नहीं चलता है। induction बोर्ड जो है दोस्तों वो लोडिंग वाला बोर्ड है, मतलब कि इसमें हाई एम्पियर बनते हैं। तो ये वाला बोर्ड जो है बहुत ही प्रॉब्लम में रहता है। और इसका जो SMD parts रहता है उसमें इतना हॉट मतलब कि रजिस्टर का, ट्रांजिस्टर का सबका इतना लोडिंग नहीं रहता है। तो अभी जो है इसके अंदर कुछ ट्रांजिस्टर का ही प्रॉब्लम लगता है मुझे, या फिर आगे का सप्लाई का प्रॉब्लम है। तो इसके बारे में भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों, इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए इसके अंदर हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सारे पार्ट्स यहाँ पर एसएमडी लगे हुए हैं दोस्तों। ये वाला जो है फैन का ट्रांजिस्टर है। अभी इसमें प्रॉब्लम क्या है, अभी इसमें प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, जब हम स्टार्ट करते हैं तब इसमें बीप की आवाज़ नहीं आ रही है और फैन भी नहीं चल रहा है। तो बीप की आवाज़ और फैन दोनों का कनेक्शन एक ही निकलता है आईसी से। बजर से दोस्तों प्लस वोल्टेज जो होते हैं डिस्प्ले के, वो सीधे बजर के ऊपर हमारी जो बीप की आवाज़ आ रही है उस बजर के ऊपर फाइव वोल्ट मिलता है। फिर उसका जो ग्राउंड है दोस्तों उसमें और फैन का जो लाइन निकलता है आईसी से, माइक्रो कंट्रोलर आईसी से जो कनेक्शन निकलता है उस उसके बीच में 4.7 एम एफ डी तिरसठ वोल्ट का एक कंडेंसर लगा हुआ है और उससे जो है बजर भी हमारा चलता है और फैन का भी जो ट्रांजिस्टर पर पल्स आना चाहिए वो भी उस पर आ रहा है। तो तभी ये जो है दोनों चीज़ वर्क करेगी। अभी जो है ये दोनों चीज़ वर्क नहीं कर रही है, मतलब कि हमारा induction जो है वो हॉट हो रहा है और हॉटिंग जब हो रहा है तभी इसमें एरर टू आ रहा है। अभी दोस्तों इसमें ये ये वाला induction जो है इसकी ये वाली जो कंट्रोलर आईसी है दोस्तों उसमें कहीं ना कहीं डेटा में प्रॉब्लम रहेगा, क्योंकि इसमें एरर टू नहीं आना चाहिए। एरर टू दोस्तों हाई वोल्टेज का एरर है, तो अभी एरर टू इसमें आ रहा है, मतलब कि ये वाली आईसी का जब डेटा कॉपी किया होगा तभी उसमें कुछ फाइल मिसिंग होगी, या फिर ये वाला induction में जो है एरर का शॉर्टकट लिया होगा। तो कई induction में दोस्तों मुझे देखने को मिला है कि जब हम बर्तन सेंस करवाते हैं तभी उसमें एरर ज़ीरो शो करता है, लेकिन कई induction में दोस्तों एरर एट शो करता है। एरर एट आने के बाद जब हम बर्तन रखते हैं तब वो नॉर्मली चलता है। तो ये वाला जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो आईसी से बनता है, मतलब कि ये कंपनी का ही इश्यू है, इसमें हम कोई भी सॉल्यूशन नहीं कर सकते, क्योंकि उसकी जो उसका जो डायग्राम होता है, उसकी जो पॉलिसी होती है वो अलग होती है। तो ये वाले induction में हमें ये नहीं देखना है कि अभी इसमें एरर टू आ रहा है। एरर टू दोस्तों हीटिंग का एरर इसमें आ रहा है, वो तो फाइनली है, क्योंकि थोड़ी देर चलने के बाद एरर टू आ रहा है। तो इसका मतलब है कि जब induction बहुत ज़्यादा हॉट हो जाता है तभी एरर टू शो कर देता है। तो अभी जो है दोस्तों इसके अंदर हमें फ़ैन का सॉल्यूशन करना है। तो चलिए इसके अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ आपको कहाँ पर देखना है। तो सबसे पहले जो है दोस्तों हम मल्टीमीटर को यहाँ पर बीप की आवाज़ में सेट करेंगे, मतलब कि यहाँ पर ओम्स भी दिखाएगा और शॉर्टिंग रहेगा, तो इसका बीप भी। तो यहाँ पर देखिए ये वाला अस्सी पचास ट्रांजिस्टर है, यहाँ पर जो है एक, एक नंबर वाली जो पिन है वो एमीटर यहाँ पर ग्राउंड रहती है। तो यहाँ से हम पहले ग्राउंड को चेक कर लेते हैं। तो ये वाला ग्राउंड है दोस्तों, तो देखिए यहाँ से यहाँ तक ग्राउंड हमें ट्रांजिस्टर के ऊपर मिल रहा है। अब जो है इसका हमें ट्रांजिस्टर भी चेक कर लेना है दोस्तों। तो ये वाला जो है एक नंबर की इसमें पिन जो है दोस्तों वो बेज रहती है। हमारा नॉर्मली अस्सी पचास ट्रांजिस्टर रहता है, उसमें सेंटर वाली पिन बेज रहती है। तो अभी जो है इसको हम चेक इस प्रकार से करेंगे। इसका ओम्स हमें सात सौ ओम्स के करीब दिखाई दे रहा है, मतलब कि ये ट्रांजिस्टर हमारा सही है। तो अभी इसमें दोस्तों ये वाली सप्लाई जो है 18 वोल्ट की सप्लाई है, वो भी यहाँ डाइवर्ट से ही सीधा आ रही है, मतलब कि ये वाली सप्लाई भी हमें सही मिल रही है। अब इसका टैग पकड़कर हमें आगे चलना है दोस्तों। तो ये वाली जो सेंटर की पिन रहती है उससे आगे यहाँ पर बजर है और यहाँ पर 4.7 एम एफ डी का कंडेंसर लगा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर हमारा बजर भी सही है।
और इसके आगे दोस्तों यहाँ से होकर 4.7 पॉइंट से यहाँ पर एक देखिए रजिस्टर, यहाँ पर एक एसएमडी रजिस्टर लगा हुआ है दोस्तों। देखिए ये वाला रजिस्टर हमें जल जल चुका है क्योंकि यहाँ पर कोई भी काउंट हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं। और इसके ऊपर भी हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बहुत ज़्यादा ओम्स दिखाई दे रहा है और यहाँ पर कुछ भी उल्टा करके दिखाई नहीं दे रहा है, मतलब कि ये वाला जो रजिस्टर है दोस्तों वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो अभी ये वाला रजिस्टर जो है दोस्तों वो यहाँ पर वन के का रजिस्टर तो एक ऑलरेडी लगा हुआ है जो ट्रांजिस्टर के अंदर जो सप्लाई रहती है। देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर जो है उसका बेस पर ये सीधा देखिए यहाँ पर बेस से होकर यहाँ पर कनेक्ट होगा। देखिए हमारा मल्टीमीटर, देखिए यहाँ पर ये वाली कनेक्शन भी सही मिल रहे हैं। यहाँ पर देखिए 102 लिखा हुआ है, मतलब कि वन के का रजिस्टर है, उसके माध्यम से यहाँ कैपेसिटर पर आ रहा है और कैपेसिटर से होकर यहाँ पर एक रजिस्टर लगा हुआ है। तो ये सीधा आईसी की यहाँ पर दो नंबर वाली पिन जो है उसके ऊपर आ रहा है। देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारी पिन आ रही है, लेकिन बीच में जो एक रजिस्टर लगा हुआ है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है, जल गया है। तो अभी जो है दोस्तों ये वाला रजिस्टर कौन सा होना चाहिए, तो चलिए इसके बारे में भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सारे induction में दोस्तों ये सेम ही रहता है। फैन का जो एरिया है वो सारे induction में सेम रहता है। कोई भी कंपनी का induction आप ले लो, उषा का ले लो, बजाज का ले लो, चाइना का या फिर लॉन्गर का, कोई भी induction ले लो, उसमें सेम यही जो फैन का एरिया है वो सेम ही रहता है। कई कंपनी ने दोस्तों थोड़ा डिफरेंस किया है, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। सिर्फ आईसी से पल्स निकलता है, उसके अंदर वन के का रजिस्टर यूज़ होता है। वन के के माध्यम से जो है दोस्तों ट्रांजिस्टर को पल्स मिलता है, ट्रांजिस्टर हमारा वर्क करता है। अभी इसके अंदर जो है दोस्तों एक रजिस्टर आगे और लगा हुआ है। और रजिस्टर क्या है, कभी मान लीजिए कि आपका फैन शॉर्टिंग बन जाए, कई बार ऐसा बनता है कि फैन जो है शॉर्टिंग बन जाता है, ट्रांजिस्टर भी कई बार शॉर्टिंग बन जाता है। आपने भी देखा होगा कि फैन का ट्रांजिस्टर शॉर्टिंग बन जाता है। तभी ये वाला जो रजिस्टर है हमारा वो जल जाएगा और आगे का कोई माइक्रो कंट्रोलर आईसी में प्रॉब्लम नहीं बनाएगा। तो अभी ये वाला रजिस्टर क्या होगा दोस्तों, तो इसमें जो है इसको फ्यूजेबल रजिस्टर भी बोल सकते हैं, क्योंकि इसका जो कोई ओम्स नहीं होता है, ये बिल्कुल जीरो ओम्स का रहता है। अभी देखिए इसमें कहीं भी ज़्यादा ज़ीरो ओम्स के रजिस्टर है। देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर भी एक ज़ीरो ओम्स का है, यहाँ पर भी एक ज़ीरो ओम्स का दिखाई दे रहा है। देखिए मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, इसमें लिखा हुआ है दोस्तों। यहाँ से क्लीन तो नहीं आएगा क्योंकि ये बहुत ही छोटा रजिस्टर है, लेकिन चलिए इसके आगे हम यहाँ पर भी जंपर करके देख लेते हैं हमारा फैन स्टार्ट होता है नहीं। तो देखिए दोस्तों, हम ये वाला जंपर है जो वायर का, उससे ही यहाँ से जंपर कर देंगे। ये वाला SMD parts नहीं निकालेंगे क्योंकि इसके अंदर जो है नीचे दो ट्रैक लगी हुई है। अगर हम वहाँ पर जंपर करेंगे तो इसके अंदर नीचे की ट्रैक जो शॉर्टिंग बन जाएगी दोस्तों, तो आगे भी प्रॉब्लम बनेगा। तो हम यहाँ से आईसी से जो पिन निकलता है वहाँ से लेकर यहाँ कंडेंसर तक का एक जंपर लगा देते हैं, ताकि जो ये ज़ीरो ओम्स का रजिस्टर था वो हमने शॉर्टिंग कर दिया, अभी वो ओपन हो चुका था, तो इसको हम शॉर्टिंग करके आगे देख लेते हैं। तो ये वाला जो हमारा प्रॉब्लम था दोस्तों ये यहाँ पर था, और ये प्रॉब्लम किस कारण से बनता है दोस्तों, कई बार जो है फैन का लोडिंग बनता है या फिर ये ट्रांजिस्टर जो है वो कई बार लीकेज बन जाता है, तभी यहाँ पर जो है ये वाला फ्यूजेबल रजिस्टर ओपन हो सकता है। लेकिन हम जो है इसको अभी चेक करके देख लेते हैं क्योंकि आगे ट्रांजिस्टर भी हमारा सही है। तो अभी जो है इसको हम फैन का प्रोब लगा देते हैं और इसको देख लेते हैं। अभी बीप की आवाज़ आ रही है। तो देखिए दोस्तों, इसमें बीप की आवाज़ भी आ रही है और यहाँ पर देखिए फैन चलकर फिर रुक गया। मतलब कि हमारा जो induction का फैन चलता है वो बिल्कुल सही वर्क कर रहा है। अब यहाँ से मैं आपको पैनल से ऑन करके भी दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर हमारी डिस्प्ले आ रही है, यहाँ से मैं ऑन कर रहा हूँ तो देखिए अभी एरर ज़ीरो शो कर रहा है और यहाँ पर देखिए अभी फैन भी चल रहा है और बीप की आवाज़ भी आ रही है। तो मतलब कि हमारा जो फैन का प्रॉब्लम था दोस्तों उसका सॉल्यूशन हो गया। अभी इसका बजर का बीप का आवाज़ जो आ रहा है वो भी सही है। मतलब इसमें जो हीटिंग का प्रॉब्लम था उसका एरर था एरर टू। अभी हीटिंग का एरर टू क्यों आ रहा था दोस्तों, इसका जो आईजीबीटी होता है वो गर्म हो, हो जाता है, मतलब कि हॉट हो जाता है, तो तभी ये जो एरर उसका सेंसर है वो एरर टू शो कर देता है। तो अभी इसमें जो है दोस्तों मैंने एक और बात भी देखी है, यहाँ पर जो कोयल का सेंसर है अगर वो, वो ये वाला सेंसर हीटिंग हो जाए तो इसमें एरर वन शो कर देता है। मतलब कि ये दोनों सेंसर का एरर वन और एरर टू शो करता है। तो इसमें जो है दोस्तों मैंने आपको आगे भी दिखाया कि इसमें एक डेटा का ही मिसिंग है, आईसी में कुछ एरर का प्रॉब्लम रह चुका है। तो अभी जो है दोस्तों ये वाला induction तो हमारा बिल्कुल सही वर्क करेगा क्योंकि इसमें जो है फैन के वजह से ही हीटिंग का इश्यू था। तो अभी ये वाला वीडियो जो है आ, मैंने आ, आपको कम्प्लीटली स्टेप बाय स्टेप इसमें दिखा दिया दोस्तों। तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों, ताकि जो है मैं ऐसे ही वीडियो बनाता रहूँ। तो दोस्तों फिर मिलेंगे इसी चैनल पर।